हेलो एवरिवन वेलकम टू बॉल इन्वेस्ट आपने थगनिल देखा होगा जी हाँ इस वीटियो में हम जानेंगे आप जिरोता एप के ऊपर कैसे ऑप्शन चेन को देखोगे क्योंकि यार अगर आप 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 आप्शन चेन सीख जाते हो ना तो यह बहुत ही इंपोर्टे स्टेप है ऑप्शन च्रेडिंग का अगर आप इसके बारे में अच्छे से जान जाते हो ऑप्शन चेन देखकर भी आप सिर्फ ट्रेड लोगे तो ज्यादा तर चांसे से आपको प्रॉफिट ही हो एड़ मैं हमेशा कहता हूँ शेर मार्केट में जो लर्णिंग वाला पा यानि इस चैनल पर आपको शेर मार्केट से लिए बहुत सारे यूसफुल वीडियो और प्लेलिस्ट मिलेंगे सो सारे प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना अब सीथे चलते हैं टॉपिक पर तो जैसे ही हम जिरोता आपको आपन करेंगे हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ख और यहां बेख'll करते हैं सबसे पहले हम बैंक करेंगे उसके लनिया पर निफ्टी बैंक लिखते हैं यहां पर आप देख सकते हो यह आ चुका हैचा 1 पर क्लिक करो एंड सिंप्ली बैक करो यहünden हो जाएगह से हम निफ्टी 50 को भी अड़ कर लेंगे मैं किसी में बिए बित कर लिया है अब simply हम क्या करेंगे निफ्टे 50 को open करेंगे और सबसे पहले हम निफ्टे 50 का चार्ट देखेंगे क्या पैटर्ण है आज का आज पॉजिटिवली मूव कर रहा है निगेटिवली मूव करता है आप एक बाद चार्ट देख लेते हो तो उसके बाद आपकी दिमाग में रहता है यार कैसे यह सारे प्रीमियम्स कम जादा हो रहे हैं तो वह आपको समझ आएगा सिंप्लियम व्यू चार्ट के उपर क्लिक करते हैं उसके बाद एक दो सेकेंड लगते हैं आपके सामने पूरा चार्ट अपन हो जाता है सो अभी बालवजे के बात का ग्राफ शो रहा है हम उसको थोड़ा चोटा करेंगे और देखते हैं स्टार्टिंग से मतलब जब डे क की शुरुआत हुई थी उस टाइम से मार्केट नीचे आ रहा है निगेटिव मूवमेंट शो कर रहा है तो आप यहां पर ग्राफ को देख रहे हो आज पूरे दिन का मूवमेंट निगेटिव है बस इस बात को ध्यान में रखना एंड उसके बाद अब हम सीधे चलते हैं option chain को देखेंगे and अब आपको और अच्छे से clear हो जाएगा इसलिए मैंने आपको पहले चार्ट डिखाया सिंपली आपको 50 पर आपको 2-3 option दिखेंगे option chain पर click करना है जैसी option chain पर click करोगे कुछ ऐसा interface खुल कर आ जाता है यहाँ पर आपको सारे details मिल जाएंगे लेकिन यहाँ पर आप देखो seeful option chain है मैं इस पर click करता हूँ क्योंकि मुझे अभी demo दिखाना है तो जादा से जादा option chain रहेंगे तो अच्छा रहेगा इसी वज़े से मैंने इसको choose किया वरना आपको वहाँ से भी option chain वैसा ही दिखेगा जैसा यहाँ से दिखता है so finally अब हमारे सामने option chain आ चुका है and step by step हर एक चीज बहुत ही अच्छे से समझेगे इसके बाद आपको सारा कुछ clear हो जाएगा सबसे ऊपर आप देखो निफ्टी 16,963 पर अभी ट्रेड कर रहा है यह अभी का दिखा रहा है and उसके नीचे आप देख सकते हो यहां पर analysis OI है and उसके नीचे 16 March है यह expiry day के बारे में यहां आपको show कर रहा है इसको हम बाद में देखेंगे उसके नीचे आप देखो यहां पर call LTP है left side में and right side में put LTP है बीच में strike prices है ठीक है so बहुत ही short में मैं समझा देता हूँ call क्या होता है put क्या होता है क्योंकि जो beginners होंगे उनके लिए काफी easy हो जाता है call हम तब buy करते हैं जब market उपर जा रहा होता है यानि positive movement show होती है वैसे इसको sell भी किया जाता है वो दूसरा case हो गया option selling का and option buying and selling में बहुत लोगों को confusion होता है मैंने एक detail में वीडियो बनाई है अगर आपको थोड़ा भी confusion है न तो वो वीडियो जरूर देखना उस वीडियो के बाद आपको कोई confusion नहीं रह जाएगा option buying and option selling के अंदर तो देखो column buy करते हैं जब market उपर जाता है put है यहाँ पर put तब buy करते हैं जब market नीचे जा रहा होता है आज negative movement शो हो रही है तो put buy किया होगा बहुत सारे लोगों ने इसलिए आपको put side में percentage wise दिख रहा है जिन लोगों ने भी आज put को buy किया है आज के दिन उन्हें कितने percent का profit हुआ है क्यूंकि आज पूरे दिन market negative movement शो कर रहा है इसी वज़े से जिन लोगों ने put को buy किया होगा उन्हें profit हुआ होगा और जिन लोगों ने call को buy किया होगा उन्हें नुकसान हुआ होगा वो भी यहाँ पर आपको percentage wise शो कर रहा है कि आज जिसने buy किया होगा सुभा से उसे इतने percent का loss हुआ है तो अब हम expiry day के बारे में समझते हैं देखो उपर में आपको एक date शो रहा है मैंने mark किया है इसको आप जैसे select करोगे आपको बहुत सारे dates दिखते हैं आप different different date को choose कर सकते हो यहाँ एक्सपारी date को choose कर सकते हो और उसके बाद आप trade कर सकते हो देखो मैं आपको समझाता हूँ जैसे मैंने यहाँ पर 23rd March को choose किया आप देख सकते हो strike price same है मगर prices change हो गए अब premium के prices change क्यों होते है हर दिन change क्यों होते है और different different expiry day के दिन क्यों change होते है वो मैं अब आपको समझाता हूँ अब हमने यहाँ पर choose करके रखे है 16 March जो कि कल है आज Wednesday है और कल Thursday है Thursday को expiry day होती है यह आप सभी को पता है अब देखो कल Thursday है और आज Wednesday है तो यहाँ पर strike price अगर 17,200 की हम बात करें तो इसका price 9 rupees 45 पैसा है ऐसा क्यों है इसके बहुत सारे reasons होते हैं लेकिन मैं आपको simple concept समझाता हूँ जैसे 17,200 है तो यहाँ पर देखो कितनी दूर है अभी तो market 17,000 के आसपास trade कर रहा है आपको यहाँ पर show हो रहा है silver color में जो show हो रहा है यानि अभी market इसके आसपास है ठीक है अब यहाँ से 17,200 पर जाने में बहुत points है अब कल तक इतने points जाएगा की नहीं जाएगा यह थोड़ा मुश्किल है इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हो call के prices कम है अभी तो market भी negative movement कर रहा है तो इसी वज़ाए से कल तक यानि 16th of March तक 17,200 achieve करना market के लिए काफे मुश्किल है इसी वज़े से इसका price कम है लेकिन देखो 17,050 का price अगर आप देखोगे तो 34 rupees है ऐसा क्यों है? क्योंकि हो सकता है 17,050 cross कर जाए क्योंकि 500 points ही तो है जो कि बहुत जादा नहीं है इसी वज़े से prices में difference होते है volume के वज़े से भी होता है अब जैसे मैं आपको अभी 23rd of March का दिखाता हूँ 17,200 देख लो 9.25 है अब अगर हम इसी strike price को देखेंगे 23rd March expiry day में तो इसका price आप देख सकते हो थोड़ा ज़ादा होगा मेरे ख्याल से 17,277 rupees 95 पैसा है अभी ऐसा क्यों है? क्योंकि यार अगला expiry day आने में तो एक सपता प्लस वन देख तो हो सकता है 6-7 दिनों में market इतना उपर जा सकता है और इसको achieve कर सकता है तो इसी वज़े से इसका price जादा है और जो भी strike price आप buy करते हो अगर market उसको cross करता है तो आपका profit तेजी से increase होता है ठीक है I think आपको यहां तक सब समझ आ गया होगा अब इसके आगे हम दूसरे concept को देखते है strike price क्या होता है strike price क्या है देखो जैसे 16,950 है silver color में यानि market अभी यहां आस पास trade कर रहा है अगर अब यह जाएगा 16,900, 16,850, 16,800 यानि market तो घट रहा है और negative movement शो कर रहा है तो put के prices increase होंगे लेकिन अगर वही market 17,000, 17,100, 17,200 की तरफ जाएगा यानि market positive movement शो कर रहा है तो call के prices increase होंगे अब मैं आपको और एक important चीज़ बताता हूँ जैसे अब हमें किसी strike price पर buy या sell करना है पसंद आ गया है जैसे 16,900 के put को हमें buy करना है क्योंकि market अब भी negative movement शो कर रहा है तो हम जैसे ही उसको select करेंगे उपर हमें buy और sell दोनों का option दिख रहा है उपर आप देख सकते हो nifty 16,900 put 16 March यानि 16 March मंतलब 16 March की expired है अगर आप 23rd March choose करते है उसके बाद आपको यहाँ 23rd March शो होता नीचे आप देखो 28% है probability और profit यह भी यहाँ पर show कर रहा है अगर अभी आप इसको buy करते हो तो 28% chances है कि आपको profit हो जाए अगर वहीं जैसे आप sell इसको select करते हो तो probability दिखा रहा है 72% option selling and option buying का difference समझना बहुत ज़रूरी है option selling में बहुत ज़्यादा लोग पैसा बनाते हैं लेकिन discipline के साथ option buying and selling की वीडियो available है आपको थोड़ा भी confusion होगा तो आप उसे वीडियो को ज़रूर देखना description में link मिल जाएगी and आपको सारे playlist भी ज़रूर चेक करने हैं बहुत ही important and valuable playlist है and bull investment नहीं हो तो subscribe कर देना आपके लिए बहुत ही beneficial channel है आप इसकी तरह पाते हैं यहां पर आपको percentage तो शो हो रहा है साथ ही साथ आपको बहुत सारे information नीचे सो रहे हैं यहां पर आपको देखो हम वापस bike के side आ रहे है and उसके बाद आप देखो यहां पर आपको bids यहां पर order quantity यह सारे different bids आपको शो हो रहे है volume यहां पर शो हो रहा है जैसे 17.45 करोड की volume है आज की opening and आज के दिन का high आज के दिन का low and close यह सारी चीज़ें आपको दिख रही है अब लाशली थोड़ी बात हम volume के उपर कर लेते हैं इसकी volume आप देख सकते हो 17.47 करोड थी and यहां पर अगर आप option share में दिखोगे तो आपको side में दिख रहा होगा green side, pink side यह सारी चीज़ें क्या है जिसमें pink जादा है उसमें volume जादा है जिसमें pink वाला border कम है उसमें volume कम है मैं आपको show कर देता हूँ जैसे देखो 17.200 की call को हमने select किया है यहां पर इसकी volume आप देखो 28-29 करोड है ठीक है यहां पर हमने 17.200 के call को देखा यानि बहुत जादा है और इसके अंदर आप volume देखोगे pink color उपर तक touch हो रहा है अब हम देखेंगे सबसे small वाले 17.050 के call को यहां पर आप volume देखो सिर्फ 8.13 करोड है तो ऐसे आप volume के difference को समझ सकते हो बिना open करके बिना देखे तो जैसे ही आप option chain open करोगे अच्छे से देख कर समझ कर I hope आपको यह सारी चीज़े समझ आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगे तो like कर देना चैनल पर नए हो तो subscribe कर लेना क्योंकि यार bull invest हमारा यही motto है कि आपको कोई भी confusion ना रह जाए हमारी वीडियो देखने के बाद अगर आपको किसी all topic में भी confusion है तो आप comment करके पूछना मैं सभी को reply करता हूँ in fact मैंने अपने instagram का link भी description में दे दिया है तो आप अपनी confusion वहाँ पर भी पूछ सकते हो आज इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में thanks for watching have a good day